रोज़ाना ज्ञानवर्धक चीज़ों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। अब आंसू पोंछ लो अपने, क्योंकि आज रात से इस राशि के सभी कष्ट दूर करेंगे शनिदेव। जी हाँ, नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। दोस्तों, आज हम आपको उन राशि वालों के बारे में बताने जा रहे हैं जिनके ऊपर इस पूरे महीने में शनिदेव की दया दृष्टि बनी रहेगी। जी हाँ, बता दें कि शनिदेव की कृपा से इनके मुंह से हर निकली हुई बात पूरी होगी। इनकी हर मनोकामना इस समय पूर्ण हो सकती है। अपने जीवन में सफलता अर्जित करने में आप लोग सफल रहेंगे। पैसों के मामले में आप लोग भाग्यशाली रहेंगे। जल्द ही आप मालामाल भी हो सकती हैं। लेकिन इस समय आपको ऐसी भी कुछ बातें हैं जिनका ध्यान देना होगा। बता दें कि इस समय आलस्य को त्याग कर आप अपने कार्य को पूर्ण करने की कोशिश करें और इसके साथ ही धैर्य बनाकर रखें। क्रोध करने से आपके काम बिगड़ सकती हैं। ऑफिस में आपका कॉन्फिडेंस देखकर बॉस आपसे खुश होंगे। आप बाहर से संवेदनशील और भीतर से कठोर हो सकती हैं। बता दें कि किसी मित्र की सफलता से आपको खुशी का एहसास हो सकता है। भविष्य में आर्थिक लाभ से संबंधित कोई अच्छा समाचार आपको सुनने को मिलेगा। कोई ऐसा अच्छा बदलाव आपकी ज़िंदगी में हो सकता है जो आपको अगले कुछ समय तक याद रहेगा। बिना वजह किसी से उलझने से आपको बचना होगा। व्यापार में किसी भी तरह का जोखिम आप ना उठाएं। कार्य क्षेत्र और ऑफिस में भी बचकर चलने की कोशिश करें। किसी के साथ भी आप लोग बिना वजह बहस ना करें। दोस्तों, अब चलिए बताते हैं आपको कि आखिर हम वह कौन सी राशियां हैं जिनके बारे में यहाँ बात कर रही हैं। तो आपसे अनुरोध है कि वीडियो को बिल्कुल भी मिस ना करें और इसे अंत तक ज़रूर देखें। चलिए शुरू करती हैं। दोस्तों, सबसे पहली राशि है तुला राशि। बता दें कि इस पूरे महीने भगवान शनिदेव का नाम लेकर आप जो भी कार्य करेंगे उस कार्य में आपको सफल होने से कोई नहीं रोक सकता। आपको अपने घर में सबसे ज़्यादा लाइफ पार्टनर का सपोर्ट मिलेगा, जिससे आप समाज में अपनी एक अलग पहचान बनाने में कामयाब रहेंगे। बार बार लगातार किया गया प्रयास आपके लिए लाभदायक रहेगा। परिवर्तन प्रकृति का नियम है। समय समय पर आपको अपने जीवन में बदलाव देखने को मिलेंगे। शनिदेव की कृपा से आपके जीवन में आने वाली सभी परेशानियां समाप्त हो जाएंगी। बिजनेस के सिलसिले में आपको अचानक यात्रा करनी पड़ सकती है। यात्रा करना आपके लिए लाभदायक रहेगा।
दोस्तों, अगली राशि है मिथुन राशि। बता दें कि इस पूरे महीने आपका समय बेहद अच्छा रहेगा। जीवन साथी की सलाह आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकती है। इन राशि वाले लोगों को माँ लक्ष्मी की भी कृपा से व्यापार में भारी मुनाफा मिलने के योग बन रहे हैं। आप अपने कामकाज में लगातार प्रगति हासिल करेंगे। आपका कोई लाभदायक समझौता हो सकता है। दाम्पत्य जीवन में खुशियाँ बनी रहेंगी। दोस्तों, अगली राशि है कन्या राशि। बता दें कि घर परिवार के लोगों का हर तरह से अब आपको सहयोग मिलेगा। आप अपने कामकाज से संतुष्ट रहेंगे। पारिवारिक वातावरण धार्मिक रहने वाला है। आपको किसी कानूनी मामले में सफलता प्राप्त हो सकती है। बता दें कि यह समय आपके भविष्य के लिए एक बेहद उज्जवल समय है। आपके सभी निर्णय सही साबित होंगे और लोग आपकी निर्णय लेने की शक्ति की तारीफ करेंगे। कठिनाइयों के बावजूद आपको सफलता प्राप्त होगी। आर्थिक तौर पर आपके लिए सुधार तय है। किसी दूर के रिश्तेदार के यहाँ से मिली आकस्मिक अच्छी खबर आपके पूरे परिवार के लिए खुशी के लम्हे लाएगी। दोस्तों, अगली राशि है सिंह राशि। बता दें कि इस पूरे महीने के बीच आपको कभी भी एक बड़ी खुशखबरी मिलने वाली है। आपको उसका लाभ उठाना चाहिए। यदि आपको किसी से मिलना है या कोई ज़रूरी बात करनी है तो इस काम को जल्द ही कर डालें। इससे आप फ़ायदे में रहेंगे। आपके मन में जो भी इच्छा है, उसे आप अपने मज़बूत व्यक्तित्व के दम पर पा सकती हैं। व्यापार और कार्य क्षेत्र में भी सफलता आपके कदम चूमेगी। व्यापार में भी अच्छे लाभ के संकेत मिल रहे हैं। आपके पारिवारिक जीवन में भी अपार खुशियाँ रहेंगी। लेकिन साथ ही आपको अपनी संतान के प्रति सावधान रहने की ज़रूरत है। साथ ही अपने मित्रों के साथ समय बर्बाद करना आपके लिए हानिकारक हो सकता है। इस समय कुछ नज़दीकी लोग आपसे नाराज़ भी हो सकती हैं, इसलिए आपको सावधानी बरतनी ज़रूरी है। दोस्तों, अगली राशि है कुंभ राशि। बता दें कि इस पूरे महीने आपका जीवन अच्छा रहेगा। आप हर किसी पर विश्वास करने के मूड में रहेंगे। इसका नुकसान यह है कि आप किसी ऐसे आदमी के साथ भी अपनी बातें साझा कर सकती हैं जो दिल से आपका भला नहीं चाहता। इसलिए पहले इस आदमी के बारे में आप सही से छानबीन कर लें। बता दें कि इस समय आपको अपने जीवन में अनेक बड़े बदलाव देखने को मिलेंगे। आपके ऊपर भगवान शनिदेव की कृपा दृष्टि सबसे अधिक बनी रहेगी। शनिदेव का नाम लेकर आप जो भी कार्य करेंगे, उस कार्य में आपको सफल होने से कोई नहीं रोक सकता। आपको अपने घर में सबसे ज़्यादा माता-पिता का सपोर्ट मिलेगा। दोस्तों, आपसे अनुरोध है कि आप कमेंट सेक्शन में सच्चे दिल से जय शनिदेव अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य कर दें।